आपके सामने मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे लिखा हुआ है deep learning and computer vision. ये दो ऐसे टॉपिक्स हैं जो बहुत मशहूर हैं और ये दोनों साइड बाय साइड क्यों चलते हैं और मैं यहाँ पे क्यों चला रहा हूँ, उसकी कुछ रीजन हैं। पहली रीजन ये है कि जब भी आप Deep Learning की बात करते हैं आपके माइंड में इमेज का डेटा भी आ जाता है, आपके माइंड में there are many other things जो आपके माइंड में स्टार्ट हो जाती हैं। सो, uh, इंशाल्लाह आप आज देखेंगे कि किस तरीके से Deep Learning और Computer Vision दोनों साइड बाय साइड चलते हुए हमें कौन सा नॉलेज फ्राहम करते हैं। तो सबसे पहली बात तो Deep Learning, जब भी आप कॉन्सेप्ट को सोचते हैं तो आपके माइंड में कुछ डिफरेंट इंडस्ट्रीज आती हैं। जैसा कि आपको पहले भी पता है कि हेल्थ केयर की इंडस्ट्री, मार्केटिंग की इंडस्ट्री, फेशियल रिकग्निशन की इंडस्ट्री, स्पीच रिकग्निशन की इंडस्ट्री और आजकल चैट बॉट्स की इंडस्ट्री जिसको हम लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स बोलते हैं, ये सब कुछ आपका Deep Learning के थ्रू हो रहा है। मशीन लर्निंग एक बेसिक ट्रेडिशनल एल्गोरिथम्स की बेस पे चलती है। Deep Learning का मतलब क्या होता है कि आप मशीन लर्निंग को जब बहुत ज्यादा डीपली जाके स्टडी करते हैं उसको हम Deep Learning बोल देते हैं। तो अगर मैं इसको प्योर urdu के अंदर बताऊं कि तह दर तह मशीन लर्निंग को समझ के आगे चलना। अब मेरी बात अपने माइंड में रखिएगा, तह दर तह। बिरयानी खाई है आपने तहों वाली, जिसके अंदर काफी तहें लगी होती हैं, जैसे एक एक पहली तह होती है उबले चावलों की, उसके ऊपर चिकन की तह लग गई, फिर मसाले की हो गई, फिर उसके ऊपर कुछ वो डिफरेंट किस्म के सोल्यूशन डाल देते हैं, ठीक है, और उसको फिर पकाते हैं। तो क्या होता है, वो तह दर तह एक एक लेयर्स के अंदर चलती है। लेयर्स को याद रखना है आपको। एक और मशीन लर्निंग और Deep Learning के अंदर फर्क बता देता हूँ। मशीन लर्निंग क्या और Deep Learning क्या है, दोनों में अगर बेसिक फर्क देखें, मशीन लर्निंग एक संतरे की तरह है, एक माल्टे की तरह है, जिसके अंदर उसकी वो फाड़ियां बोलते हैं उसको, अगर आप उसको छील के खाएं तो एक एक को निकाल के खा सकते हैं। Deep Learning वही माल्टा अगर अनियन की तरह हो, यानी कि लेयर बाय लेयर आप उसको काट सकें, तो वो डीपली आप एक लेयर को स्टडी करते हैं, उसके साथ दूसरी कनेक्टेड है, उसके साथ तीसरी, उसके साथ चौथी, उसके साथ पांचवी। आप में से जितने लोग कुकिंग करते हैं या नहीं भी करते, कम से कम देखा ही होगा, जब घर वाले प्याज काटते हैं आप रोने बैठ जाते हैं ना, तो उसको जरा ऑब्जर्व करके देखिएगा कि जो पहली तह होती है ना प्याज की, वो इतनी ज्यादा जुड़ी होती है दूसरी तह के साथ कि उसको उतारना मुश्किल हो जाता है अक्सर का, जो छिलका होता है, ठीक है। फिर अगली तह जो है वो कम जुड़ी होती है, फिर उससे अगली तह और कम जुड़ी होती है, फिर इतनी कम कम जुड़ी होती है कि आप हाथों से उन्हें सेपरेट कर सकते हैं जब आप सलाद को खाते हैं, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट अपने माइंड में रखिएगा, Deep Learning का सेम यही कॉन्सेप्ट है। कहाँ पे चलती है Deep Learning? अगर आप मेथड्स देखें तो आप यकीन माने अच्छा खासा अंदाजा लगा सकते हैं कि Deep Learning और मशीन लर्निंग कहाँ कहाँ पे चलती है। अगर मैं बात करूं हेल्थ केयर की, आज के दौर में अगर कोई बायोइन्फॉर्मेटिक्स या बायोलॉजी से रिलेटेड है, अल्फा फोल्ड टू अल्फा फोल्ड टू एक ऐसा एल्गोरिथम, एक ऐसा मॉडल आया कि आप प्रोटीन की स्ट्रक्चर वहां से प्रिडिक्ट कर सकते हैं। स्ट्रक्चर की बेस पे प्रोटीन का फंक्शन प्रिडिक्ट करके आप डिफरेंट हाई थ्रूपुट सीक्वेंस के बगैर सारा कुछ identify कर सकते हैं। अल्फा फोल्ड टू उसका नाम है, अल्फा फोल्ड टू। तो ये Deep Learning का एक एल्गोरिथम है जो प्रोटीन की स्ट्रक्चर को बताने के लिए होता है। हेल्थ केयर के अंदर प्रोटीन्स बहुत अहम है, आपको भी पता है जब आप ब्लड टेस्ट करवाते हैं या किसी का ब्लड टेस्ट किया हुआ देखते हैं, उसके अंदर डिफरेंट किस्म के प्रोटीन्स को स्टडी किया जाता है और उन प्रोटीन्स की बेस पे बताया जाता है नाउज बिल्ला किसी को हेपेटाइटिस है या नहीं है। उन्हीं प्रोटीन्स की बेस पे बताया जाता है नाउज बिल्ला किसी को कोई कैंसर की अलामत आ रही हैं या नहीं आ रही। नाउज बिल्ला अल्लाह ना करे कोई ऐसे बीमार हो, लेकिन still these are the basic test. वो क्या होता है कि बॉडी क्या अखराज कर रही है, उसकी बेस पे सारे डायग्नोसिस चलते हैं। तो हेल्थ केयर के अंदर ये बहुत बड़ी चीज़ है। सेकेंडली, यूनिवर्सिटी ऑफ ट्रेंटो इटली, जहाँ से मेरी पीएचडी भी है, अगर आपको नहीं पता तो उन्होंने कोविड के दौरान एक ऐप बनाई थी कि आप ऐप के अंदर डिफरेंट किस्म के एक्सरसाइजेस को देखते हैं and then the app predicts कि आपको कोविड हुआ या नहीं हुआ, आपके सांस के पैटर्न की बेस पे। So there are many other apps based on that, वो भी Deep Learning और मशीन लर्निंग का uh, मिलके uh, एक कॉम्बिनेशन था। Then if we go towards marketing, marketing के अंदर इस वक्त Deep Learning बहुत ज्यादा है। आपको मैंने पिछले दिनों भी पूछा था कि गूगल एड का आप लोगों को पता होगा, गूगल एड क्या होती है, फेसबुक एड्स कैसे चलती हैं। There are many advertisement industries जो पे करती हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा, आप यूट्यूब पे ऐड चला, यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हैं, स्टार्ट में एक ऐड आती है जिसे हम स्किप कर रहे होते हैं। और आजकल अल्लाह खैर करे पाकिस्तान के अंदर बच्चों बच्चों को भी पता है इसे स्किप भी करना है। अभी वो स्किप आया नहीं होता, बच्चों के अंगूठे वहां पे पहुंचे होते हैं कि स्किप करने, टिक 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 लगे रहते हैं वो। सो वो जो एड्स आ रही हैं वो हमें वही क्यों आ रही हैं जिसका हमने कभी सर्च किया हुआ है। Reason behind that is our data जो उनके पास मौजूद है, हमारी डिजिटल आइडेंटिटी बनी हुई है। So Facebook, Google, Amazon, Daraz dot com, there are many websites which are actually taking our data और उस डेटा को आगे प्रोड्यूस कर रहे हैं। देन फेशियल रिकग्निशन, यार एंड्रॉयड में और एप्पल के अंदर आपका फेस फेशियल डिस्क्रिप्शन के बेस पे लॉक नहीं लगा हुआ, वो क्या है, वो आपका फेस डिटेक्ट करते हैं और लॉक खुल जाता है। इसी तरीके से आपका अगर पैटर्न देखा जाए आपके अंगूठे का, फिंगरप्रिंट्स, उसको भी वो रिकग्नाइज कर लेते हैं। So there are many patterns जो रिकग्नाइज रिकग्निशन की बेस पे you can develop a lot of apps. फिर स्पीच रिकग्निशन, आपने भी देखा होगा गूगल ट्रांसलेटर के अंदर अगर आप उसे ऑन करते हैं वो रिकग्नाइज करके आपको ट्रांसलेट कर देता है। या गूगल डॉक के ऊपर आप बोल के urdu भी लिख सकते हैं, डिक्टेशन की जो आपका टूल होता है, आपके विंडो के अंदर भी डिक्टेशन की एक एलिमेंट होता है। सो, ये सब कुछ कैसे चल रहा है, इसके पीछे जो मेन एलिमेंट है that is called deep learning, ठीक है। और Deep Learning क्या है उसको आगे मैं आपको बताता हूँ।
अक्सर औकात ये क्वेश्चन मैं अपने स्टूडेंट से करता हूँ, बट यहाँ पे मैं आपको खुद बताऊंगा कि जब हम मशीन लर्निंग की बात करते हैं, these are actually algorithms with the ability to learn without being explicitly programmed. आप खुद से नहीं बताते एक डेटा की बेस पे कि ये सीख लो, वो डेटा से मशीन्स खुद सीख रही होती हैं, ठीक है। आप प्रोग्राम नहीं करते कि ये आ गया तो आपने माल्टा कहना, ये आ गया तो अमरूद कहना, वो खुद से सीखती हैं। सही हो गया। इसी तरह अगर Deep Learning के अंदर जाएं तो this is the subset of machine learning. मतलब ये हुआ कि अगर आप Deep Learning की बात कर रहे हैं, actually you are talking still about what? Machine learning. और जब आप मशीन लर्निंग की बात कर रहे हैं तो आप Deep Learning की बात कर सकते हैं if you are talking about some something very specific. वो क्या है? Subset of machine learning in which artificial neural networks adapt and learn from vast amounts of data. यहां पे सिर्फ लर्न कर रहे हैं, Deep Learning के अंदर अडेप्ट भी कर रहे हैं। समझ आई बात की कि यहां पे सिर्फ लर्न होगा, यहां पे अडेप्टेशन भी होगी। अडेप्टेशन का मुराद क्या है कि वो पहले एक प्रेडिक्शन देंगे, फिर वो एक लूप चलेगा, वो बताएगा ये कितने फीसद गलत है, फिर वो कहेगा अच्छा मैं दोबारा ट्राई करता हूँ, वो दोबारा ट्राई करेंगे, फिर उस एक्यूरेसी को इंप्रूव करते जाएंगे। और इस पूरे प्रोसेस को हम इटरेशंस भी बोलते हैं, फॉरवर्ड और बैकवर्ड जो हमारे लूप्स होते हैं उनको भी बोलते हैं, फॉरवर्ड प्रोपेगेशन और बैकवर्ड प्रोपेगेशन भी बोलते हैं, and there are many other terms related to that one as well, जो हम बारी बारी देखेंगे। तो क्योंकि ये कोर्स पूरे का पूरा AI ka chilla है, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कोर्स है, that means जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं we should talk about machine learning and then deep learning as well. अगर इन दोनों की बात नहीं करेंगे we can not predict the future. समझ आ गई बात की? अब यहाँ पे अडेप्टेशन की जब मैंने बात की है, you should remember कि मैंने बूस्टिंग और बैगिंग के अंदर ये कॉन्सेप्ट बड़ी डिटेल में आपको बताया कि अडेप्ट कैसे होती हैं चीजें। अगर आपने वो दो लेक्चर्स जो हैं उन्हें सुना हुआ है, अगर आपको उसका नहीं पता सो I would recommend कि आप दोबारा से बूस्टिंग और बैगिंग का जो ब्लॉग है मैंने आपको दिया था वो भी पढ़ें और उस कंसेप्ट को जरूर देखें। खैर, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? Programs with the ability to mimic human behaviour. यार कल जो हमने काम किया है, पूरी के पूरा सॉफ्टवेयर बनाया एडीए का, वो क्या है? वो एक प्रोग्राम नहीं है जो मिमिक कर रहा है किस चीज को? जो काम हम कर रहे थे वो खुद कर रहा है ईडीए का। ऐसे ही है। फिर हमने एक पूरी ऐप बनाई कि सिर्फ डेटा डालो, जो हम काम कर रहे थे वो सारी की सारी ऐप कर रही है। समझ आ गई? So that is why we need to, if if you are making something as a product, उसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोल रहे हैं, यानी कि use of machine learning, deep learning और AI to develop something into a product. ठीक है, उसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ऐप या प्रोडक्ट्स या मिमिक ह्यूमन बिहेवियर को करने के बाद उसको AI बोल सकते हैं हम एट the end. Algorithms कौन कौन से हैं? There are many automated instructions, वो एल्गोरिथम होते हैं। मिसाल आपको बहुत सादा देने वाला हूं। एक बच्चे को आप दूनी का पहाड़ा पूछें दुनी का पहाड़ा नहीं पता किसी को तो बता दो, टू का पहाड़ा, टू टेबल, टेबल ऑफ टू, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, फोर ज़ा एट, फाइव ज़ा टेन, सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सेवन ज़ा फोर्टीन, एट ज़ा सिक्सटीन, नाइन नाइन आर एटीन और टेन ज़ा ट्वेंटी। इस तरीके से आप उससे पूछें और वो ऑटोमेटेडली उसको पता चल जाए। जब मैं दो का टेबल सुना रहा था तो मैं दो दो ऐड करता गया, जब तीन का पढ़ना है तो तीन तीन ऐड करते जाना है। So this is called automated instructions, इसी को हम एल्गोरिथम बोलते हैं। यानी कि जितनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, मशीन लर्निंग है, Deep Learning है, we can call them as algorithms as well. कैसे? हम जितने भी मशीन लर्निंग के एल्गोरिथम हमने पढ़े हैं अभी तक, उसके अंदर हम बार बार ये तो नहीं कह रहे थे कि ये फलाना मॉडल है, ये फलाना, हम कहते हैं ये एल्गोरिथम है। तो एल्गोरिथम का मतलब है ऑटोमेटिकली कोई एक पैटर्न को फॉलो करते हुए किसी चीज को सीखना। ठीक है, समझ लगी Deep Learning क्या है? इसके अंदर अडेप्टेशन हो रही है। अब इसको मैं और भी डिफाइन करता हूं आपके सामने और आपको एक एग्जांपल देता हूं, फिर आपको और भी समझ आ जाएगा। यहां पे अगर देखा जाए तो आप identify कर सकते हैं ये कौन कौन सी चीजें यहाँ पे पड़ी हुई। चलें, ये क्या है जी हमारे पास? ये एक शर्ट है, शर्ट जिसको हम शर्ट कहते हैं, S H I R T, shirt. Punjabi च शर्ट कहते, बुशर्ट भी कहते हैं इन्हों, ऐसे ही है। इंग्लिश में टीज भी बोलते हैं, ऐसे जो बर्गर्स हैं वो टी भी बोलते हैं, टी शर्ट्स। सो ये है टाई, ठीक है, टाई नहीं टाई, सही है। और ये हमारे पास है एक कोट। ये क्या है जी हमारे पास? शूज। ये क्या है हमारे पास? ये भी शूज है। वो अलग बात है कि ये हील वाला शूज है। ये भी हमारे पास एक किस्म की टी शर्ट है, ये शर्ट है, और this is for female and this could be for males, could be, क्योंकि आज ट्रेंड इतना चेंज हो गया फैशन का कि पता नहीं चलता कि ये मेल का है कि फीमेल का है, और अक्सर औकात लोग यूनिसेक्स लगा के उसको बता रहे होते हैं। Here we have a bag, hand bag, and this one is called, क्या कहते हैं आप इसको? पैंट भी कहते हैं, ट्राउजर भी कहते हैं, जीन्स भी कहते हैं, और इसको और भी काफी नाम लेते हैं। अब आप अगर एक छोटे बच्चे से पूछेंगे जिसको इन चीजों का नहीं पता, अगर आप एक छोटे बच्चे से कहते हैं कि ये सारी चीजें कौन कौन सी हैं, तो वो क्या आपको कहेगा? कहेगा ये शर्ट है, ये ये उसको शायद ना पता हो, इसका वो कह सकता है ये भी एक कोट है या कमीज कह देगा उसे। This one is shoe for him और her, this one is shoe as well. Reason ये है कि उसको इतना नॉलेज नहीं है कि ये हील्स इसे बोलते हैं, हाई हील्स भी बोल सकते हैं, ऊंची अड्डी भी बोल सकते हैं, ठीक है। This one is jogger, jogger या स्नीकर्स या whatever you want to call them. तो जब जब आपका नॉलेज बढ़ता जाता है आप स्पेसिफिसिटी की तरफ जाते रहते हैं। इसका मतलब जितना डेटा ज्यादा होगा उतनी ज्यादा स्पेसिफिसिटी आपकी होती जाएगी। हमारे ब्रेन ने तो इसे identify कर लिया देखते हुए, क्यों identify किया, इसकी रीजन क्या है?
मेन रीजन इज दैट क्योंकि बचपन से अब तक हम इन चीजों के इस्तेमाल में हैं, हम इनको बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे ही है इन सभी चीजों को। और अगर हम ना कर रहे होते, एक ऐसा बंदा जो शुरू से जंगल में रहा है लाइक टार्जन, उसे पता होगा इन चीजों का? नहीं ना पता होगा। इसका मतलब क्या है कि ये डेटा हमारे माइंड में अनइंटेंशनली स्टोर होता गया है और अभी विजुअल हमारे सामने आएगी तो हम इसे रीड कर लेंगे, ऐसा ही है। अब मुझे एक बात बताएं, यही तस्वीरें अगर मैं एक computer को देता हूं तो वो कैसे फिगर आउट करेगा कि ये कौन-कौन सी चीजें हैं और ये इनका नाम क्या है? So we need to tell the PC या computer या मशीन या जो भी हमारे पास एक आ, कह लें कि पीसी है जिसे हम पर्सनल computer बोल देते हैं फॉर नाउ, उसको बताना पड़ेगा कि डेटा क्या है, कितना ज्यादा डेटा है। computer क्या लर्न करता है, वो कलर्स वगैरह लर्न नहीं करता। computer की आंख है कैमरा या उसका एल्गोरिथम, वो एक पैटर्न लर्न करता है। कैसे? इसका एक बॉक्स बनाएगा, बॉक्स के अंदर पिक्सल्स देखेगा, पिक्सल्स की बेस पे पैटर्न्स लर्न करेगा। So if we go towards the next part, फिर वो उसकी बेस पे क्लासिफाई करेगा कि ये एक हैंडबैग है, ये एक शू है, ये एक शर्ट है, so on and so forth. ऐसा ही है, सेम वही चीजें, लेकिन computer को हमें डेटा देना पड़ेगा, computer को सिखाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास शुरू से डेटा है, हमें पता है, एक बच्चे को शायद ना पता हो, ठीक है। So these are the things जो हमने सीखनी है। एक और चीज हमें बताया गया है कि शुरू से ये पैंट इसे कहते हैं, पाकिस्तान में हमेशा जीन्स है, दूसरी है ड्रेस पैंट है, फलां फलां, इसको पैंट ही कहते हैं, ऐसे ही है। चाइना में नाम ही और होगा, जापान में नाम और होगा, इंडिया में इसे कुछ और कहते होंगे, बंगल, बंगाली में कुछ और कहते होंगे, जुबान फिर डिफरेंट जुबानें आ जाती हैं। सो डेटा आप जिस तरीके से देंगे पीसी को वो वैसे लर्न करेगा। अच्छा, अब computer vision को हल्का सा हम देख रहे हैं साथ में Deep Learning के। हमारे पास एक डेटा सेट है जो बड़ा मशहूर जमाना है, एमनिस्ट, फैशन एमनिस्ट का डेटा सेट है। और अगर आप इसे सर्च करें तो आपको पता होना चाहिए ऑनलाइन ये डेटा सेट फ्रीली अवेलेबल है, and you can also fetch this data set from you by using different libraries, जिसमें एक top of the notch library जो हम यूज करेंगे Deep Learning एल्गोरिथम के लिए called tensorflow, T E N S O R F L O W. ये एक लाइब्रेरी हम यूज करेंगे, उसके अंदर ये डेटा फ्रीली अवेलेबल पड़ा हुआ। अच्छा, इसमें क्या है जी? इसमें टेन कैटेगरीज हैं, यानी कि T shirt, trouser, pull overs, dress, coat, sandal, shirt, sneaker, bag, ankle boot. By the way, जब मैं सैंडल पढ़ रहा था स्कैंडल मुंह से निकल जाता है अक्सर औकात, चल ही इतने रहे हैं आजकल, खैर बंदा क्या करे। सो टी शर्ट से लेके एंकल बूट तक, यानी कि एंकल बूट डिफरेंट है, आपका जो डिफरेंट किस्म के जो सैंडल्स हैं वो डिफरेंट है, स्नीकर डिफरेंट है। तो तीन कैटेगरी तो शूज की हैं, फिर शर्ट की और फिर पुल ओवर की और कोट, इनमें भी तीन डिफरेंसेस हैं। So sometimes you need to actually specify to the PC कि इसका नाम क्या है। तो जब हम एक इमेज दे रहे हैं वो हमारा डेटा होगा एक इमेज, और जब उसके साथ हम लेबल दे रहे हैं which is this one, this is called label. तो हमारे पास एक्स क्या हुआ, फीचर्स क्या हुए? इमेज हमारा फीचर होगा इस डेटा सेट का। समझ रहे हैं बात को? Computer vision के अंदर फीचर्स हमारे पास इमेजेस होती हैं, सही है। अब जो ऑनलाइन अवेलेबल डेटा सेट है जिसमें फैशन एमनिस्ट का डेटा है, बाय द वे आप फैशन एमनिस्ट लिखेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि एक जर्मन कंपनी है जिसका नाम है ज़ोलैंडो। अगर किसी को नहीं पता तो सर्च कीजिएगा, ये उनका डेटा सेट है, फ्रीली अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि वो एक, आप समझ लें कि एक ऐसी वेबसाइट है जिनके पास बेबहा किस्म के आर्टिकल्स पड़े होते हैं, उन्होंने वो डेटा सेट छोटी फॉर्म में दिया हुआ है। अच्छा, टेन कैटेगरीज हैं इसकी, जीरो से नाइन तक इसके इंडेक्सेस हैं, सत्तर के इमेजेस हैं, सत्तर हजार इमेजेस, सेवेंटी के, और हर इमेज का साइज क्या है? अट्ठाईस बाय अट्ठाईस पिक्सल, अट्ठाईस बाय अट्ठाईस, ट्वेंटी एट बाय ट्वेंटी एट, ठीक है। तो ये जो डेटा सेट है हमारे पास, ये फ्रीली अवेलेबल है। We can train the data set and then we can predict something by providing an external image. एक अलहदा से इमेज दे के पता लगा सकते हैं कि ये शर्ट की है, किस चीज की है, किस चीज की है। इसका फायदा क्या है? आपकी वेबसाइट के ऊपर ये पूरे का पूरा डेटा पड़ा है, अगर आप इस पे एक एल्गोरिथम ट्रेन कर लें तो जब भी कोई बंदा एक नई तस्वीर अपलोड करेगा, you can classify that image कि ये कमीज की है, शूज की है, हैंडबैग की, किस चीज की इमेज है, ऑटोमेटिकली वो उस कैटेगरी में तस्वीर चली जाएगी। से for example you are running a business on Amazon या दराज, तो आपको कैटेगरी ऑटोमेटिकली वो तस्वीर की वजह से वो कैटेगरी उस प्रोडक्ट की सिलेक्ट हो जाएगी। So that was the main aim here. और ये एक इनफ, uh, क्या उसे बोलते हैं, डेटा है to train a neural network. अच्छा, अब तस्वीर कैसे लर्न की जाती है पहले मैं आपको वो बता दूं, फिर इस पे हम बात करते हैं। ये है जी हमारे पास जीरो से टू फिफ्टी फाइव तक स्केल होता है कलर्स का, ठीक है, जिसको हम ग्रे स्केल बोलते हैं। ग्रे स्केल का पता है आपको? जीरो ब्लैक होता है, टू फिफ्टी फाइव जिसे हम बोलते हैं वो व्हाइट होगा। उसके दरमियान जितनी भी शेड्स हैं, these are shades of grey, two fifty five shades of grey, ठीक है। तो ये हमारे पास डिफरेंट शेड्स हैं ग्रे कलर की, जीरो टू टू फिफ्टी फाइव। टोटल हमारे पास दो सौ छप्पन कलर हैं यहाँ पे, ठीक है। ब्लैक से व्हाइट तक जाते जाते डिफरेंट शेड्स हैं। अब होता क्या है, जहां पे ब्लैक है ना आपके डेटा में, ये ऐसे करके, पहले तो मैं आपको बताता हूं कि होगा क्या। अगर आप गौर करें यहाँ पे, बड़े ध्यान से बात सुनिएगा, ये पूरी तस्वीर को इसने एक बॉक्स में ले आना है, बॉक्स में ले आया। अब जहां पे चिट्टा चिट्टा कलर है उसकी वैल्यू इसने न्यूट्रल कर देनी है, बाकी वैल्यूज की जगह पे उसके रिस्पेक्टिव कलर की जो वैल्यू है वो आ जानी। तो ऑटोमेटिकली जब आपके पास बाकी सभी जीरो होंगी या न्यूट्रल होंगी और जहां पे वैल्यू आपके पास आ रही है शेड की, आपके पास एक पैटर्न नहीं बन जाएगा।
ठीक है, इसी तरीके से ये बॉक्स बना, इस बॉक्स के अंदर ये इस तरीके से वैल्यू की शेप बन रही है, वैल्यूज आ रही हैं और उसकी ऑटोमेटिकली एक शेप बन रही है। इस शेप को हम शूज कह सकते हैं, एंकल बूट, और ये जो शेप थी ये एक पेंट की है। ठीक है, अब हमें ये पता है कि ये देखने से एक पेंट लग रही है और ये एक शूज लग रहा है। अगर आप गौर करें ये देखने से दांत भी तो लग ही रहा है ना, हमें तो ये पता है क्योंकि हमारे पास एक्स्ट्रा डेटा है, लेकिन computer को यही पता है कि अगर ऐसा पैटर्न आएगा तो ये एक पेंट है। ठीक है, so how do we deal with this thing? हम ये एक तस्वीर जब देते हैं, computer actually convert that image into matrix, कालब। मैट्रिक्स का पता है ना क्या होते हैं? तो ये एक कालब बन गया, मैट्रिक्स बन गया। मैथमेटिक्स में अगर मैट्रिक्स का आपको नहीं पता तो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ, बाकी आप मैथमेटिक्स की सीरीज में देखिएगा। ऐसे हम स्क्वायर ब्रैकेट लगाते थे, यहाँ पे ऐसे वैल्यूज लिखते थे और यहाँ पे इस तरीके से वैल्यूज आ जाती थी। तो ये कितने बाय कितने का है जी हमारे पास? थ्री बाय थ्री का कॉलम है या मैट्रिक्स है, ऐसे ही है। अब मुझे बताएं कि ये थ्री बाय थ्री की अगर आपको समझ आ रही है तो अगर मैं कहूं एक इमेज अट्ठाईस बाय अट्ठाईस की है तो ये भी तो समझ आ ही जाएगी ना। मीन्स टू से ये जो बॉक्स बन रहा है इसकी अट्ठाईस वैल्यूज यहां पे हैं, अट्ठाईस यहां पे हैं। समझ आ गई बात की? So in total it's making an image of 784 byte साथ में आ रहे हैं, दैट्स अनदर थिंग, लेकिन हमारे पास किस तरीके से ये टोटल बाइट्स पर पिक्सल आ रहे हैं, वन बाइट पर पिक्सल है, तो इसका मतलब है हमारे पास 784 पिक्सल्स भी हैं और इतने ही बाइट्स की इमेज है। ये चीज थोड़ी सी कंफ्यूजिंग होती है, अगर आपको अभी समझ आ गई then it will be easier for you to understand in future. ठीक है, यहां तक क्लियर होगी जी बात? समझ आ रही है चीजों की, कोई मुश्किल तो नहीं है यहां तक? ठीक है, अगर टेक छोड़ के बैठेंगे तो ज्यादा समझ आएगी, बाकी आपकी मर्जी है। ओके, अब होता क्या है, जब आप एक इमेज को रीड करते हैं ना तो computer क्या करता है, उसकी शेड्स की बेस पे उसका पैटर्न देखता है कि फलां पॉइंट पे, यानी कि अगर इस साइड पे हम जाएं तो ये टेंथ पोजीशन, और अगर हम इस साइड पे जाएं तो ये इलेवन, तो यहाँ पे करके मेरे पास 144 पोजीशन है, 144 point and so on so forth. तो ये पूरे मैट्रिक्स की बेस पे मैच करता है कि ये मैट्रिक्स अगर किसी और भी इमेज का आ गया तो हमने क्लासिफाई कर देना है, this is a pant, this is a kind of ankle boot और समथिंग लाइक दैट। सही है? अच्छा, क्लियर है यहां तक कि कैसे मैट्रिक्स बनता है? अब मेरी बात याद रखिएगा, लास्ट टाइम मेरे से बड़े क्वेश्चन हुए कि इमेजेस का डेटा क्या आता है, मैंने तब भी बोला था इमेजेस का डेटा आपको मैट्रिक्स की फॉर्म में मिलता है। This is how you create the matrix. समझ आ गई? यहाँ पे आप क्या करते हैं, आपके पास मैट्रिक्स तब आता है when you are working on image data set. सही है जी? Okay, hopefully this is fine, we go next. अब इस इमेज के अंदर क्या है, एक पेंट है और यहाँ पे एक एंकल बूट है, आपको समझ आ रही है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जब हम इन इमेजेस को अंडरस्टैंड करते हैं तो कौन-कौन सी चीजें पाई जाती हैं। मैंने आपको पहले बताया कि ये पूरे डेटा सेट में टोटल 9 कैटेगरीज हैं, सही है। अब एक छोटी सी असाइनमेंट यहाँ पे आपकी ये है कि आपने फैशन एमनिस्ट के डेटा सेट को देखना है और वहां पे जाके सर्च करना है कि ये डेटा सेट क्या है, और ये क्वेश्चंस हैं, इनको नोट डाउन कर लें या स्क्रीनशॉट ले लें, आपने इनके आंसर्स देने हैं। समझ आ गई बात कीजिए। आपने एक आंसर ये देना है, is it easy to train neural network with 70K images, पहला क्वेश्चन। यहां पे आपने डेटा ढूंढ लेना है। आप वैसे भी लिखेंगे ना फैशन एमनिस्ट और साथ में लिखेंगे गिटहब, तो आपको डेटा आ जाएगा पूरे का पूरा, ठीक है। इसके बारे में आपने मेटा डेटा देखना है कितना है। And then, uh, you have to find out, do we need to download the Fashion MNIST data before working on it? हमें डाउनलोड करना पड़ेगा या हम डायरेक्टली फेच कर सकते हैं जैसे हमने सी बॉर्न से डेटा सेट फेच किया था। मैं आपको पहले इसका आंसर बता देता हूँ, we can fetch this thing, क्योंकि मैंने इसी वजह से आपको स्टार्ट में बताया था, because this data set is available in Keras, ठीक है। तो सी बॉर्न की तरह कश्ती का डेटा सेट जब हमने किया था, तो मैं आपको पहले बता देता हूँ, आपने सिर्फ ये देखना है कि is it enough to do that. Okay, आसान तरीन तरीका है इसको कंस्ट्रक्ट करने का। मैं आपको छोटा सा कोड दिखाऊंगा, आपको समझ आ जाएगी, और then we will, uh, move towards कि हम किस तरीके से इस डेटा सेट को देख सकते हैं। आप फैशन एमनिस्ट के डेटा में tensorflow हमारी लाइब्रेरी, जैसे हमने एस एन एस किया था ना, यहाँ पे हम टी एफ करेंगे, installation and everything we will do it together, don't worry about that. अभी सिर्फ आपको पार्ट्स ऑफ कोड बता रहा हूं कि किस तरीके से TensorFlow will work. Believe me, prompting इतनी आसान कर दी गई है ना इस वक्त कि आप ये सारा कुछ ऑनलाइन ले सकते हैं। I just want to explain this thing. TensorFlow से आप स्टार्ट करते हैं। केरास उसके अंदर एक किस्म का एक अलग लाइब्रेरी थी जो tensorflow के अंदर आ गई। बाय the way tensorflow जो है वो गूगल की लाइब्रेरी है, पाईटॉर्च इज फ्रॉम मेटा यानी कि फेसबुक। तो दोनों की आपस में बड़ी लगती है। और दुनिया में जब भी आप Deep Learning की बात करते हैं वो पूछते हैं आपसे कि कौन सा फ्रेमवर्क आपको पता है, तो आप either you work on TensorFlow या आप पाईटॉर्च। अक्सर औकात मेरे जैसे कोई खर दिमाग भी होते हैं जो कहते हैं दोनों ही ठीक हैं, दोनों ही आते हैं हमें। So if you want to work on both you go ahead, लेकिन पहले एक को सीखें फिर दूसरे की तरफ जाएं। So I, I, I already started with TensorFlow, तो हम सिर्फ tensorflow इसमें देखेंगे।
केरास की लाइब्रेरी, इसको हम कीड़ास जानबूझ के मैं बोलता हूँ क्योंकि ये ऐसा, ऐसी लाइब्रेरी है, इसको कीड़ा है Deep Learning का, ठीक है। वो होता है ना दिमाग में कीड़ा होता है कुछ करने का, तो ये वो वाला कीड़ास लाइब्रेरी, इसको मैं जानबूझ के बोलता हूँ ताकि याद रह जाए। ये अलहदा थी लाइब्रेरी, लेकिन रिसेंटली गूगल ने इसे परचेज कर लिया लाइक तीन चार साल पहले या पांच साल पहले। So you can have a look on that. इसके अंदर डेटा सेट्स हैं डॉट फैशन एमनिस्ट, हमने इसको एक ऑब्जेक्ट का नाम दिया और यहाँ पे डॉट लोड डेटा लिख के उसको लोड कर लिया। तो ये automatically train images, train labels, test images और टेस्ट लेबल्स के अंदर ऑटोमेटिकली आप ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं। ये चार चीजें तो आपको याद होंगी ना, X train, X test, X और फिर वाई ट्रेन, वाई टेस्ट, ये वही चीजें, ठीक है। कैसे ट्रेन इमेजेस, इमेजेस जब भी नाम आएगा ये आपके क्या हैं, फीचर्स, उनके जो नाम है वो है आपके लेबल्स। समझ आ गई बात की, ये अपने माइंड में रखिएगा। अच्छा, तो इस तरीके से आप डेटा डाउनलोड कर लेते हैं। अब ट्रेन इमेजेस में अगर ऐसी चीज आएगी, ये आपकी इमेज होगी और लेबल उसका इस तरीके से होगा, और ये हमेशा न्यूमेरिक नंबर के अंदर लेबल होना चाहिए। क्यों न्यूमेरिक के अंदर होना चाहिए? मैं एक मिसाल आपको पहले दी, सिंधी में पैंट को कुछ और कहते होंगे, पश्तो में और, urdu में और, पंजाबी में और, ठीक है। और इसी तरीके से जर्मन में और इटालियन में कुछ और नाम है, यूके में कुछ और कहते हैं, चाइनीज में कुछ और कहते हैं, और ब्रिटिश और कहते हैं, British by the way UK के अंदर ही आता है। ऑस्ट्रेलियन कुछ और कहते हैं मेट, ठीक है, वो हो सकता है साथ में pant mate. So there are many accents out there. तो उसको मिनिमाइज करने के लिए data science कभी भी या AI कभी भी एथिकली रेसिस्ट नहीं होनी चाहिए। समझ आई बात की? बड़ी मैं क्लियर बात कर रहा हूँ। एथिकली आप इसको न्यूमेरिक पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर लिखते हैं ताकि जीरो वन तो सभी के पास है ना, आप जो भी कहते हैं इसको कहते रहो। जब भी हमारे पास जीरो वन लेवल आएगा वी कैन से, अगर हम जीन्स कह रहे हैं तो हम जीन्स बोल देंगे, ट्राउजर कहना आपकी अपनी मर्जी, ट्राउजर बोल दो, पैंट कहना पैंट बोल दो, होज कहना होज बोल दो, चाइनीज में इसको शोंग शोंग जो भी बोलना वो बोल दो। So it's up to you. लेकिन यूनिवर्सली आप न्यूमेरिक कोड्स को लेबल के तौर पे यूज करते हैं, सही है। सो बिलीव मी, अगर आपके माइंड में ये चीज बैठ गई अभी तो ये क्वेश्चंस अक्सर औकात आपसे पूछ लिया जाता है कि is it better to use the string और अ न्यूमेरिक या integer variable as an as a label to the images. तो आप बताएंगे कि मेटा डेटा हमारे पास मौजूद है, वो just need to convert that into integers, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, मैं पीछे डेटा सेट पे जाता हूँ, हमारे पास ये टी शर्ट से लेके यहाँ तक इतनी कैटेगरीज हैं, इसका नाम zero one two three four five six seven eight nine, इस तरह नाम होंगे इनके, बजाय इसके कि आप इसको पैंट शर्ट बुशर्ट शर्ट ऐसे करके बोलें, सही है। So it's always better. AI biasness जो होती है ना, उसको रिमूव करने के लिए ये सारी चीजें हुई हैं। यूजुअली क्या होता है, जब भी आप।
AI के ऊपर काम करते हैं तो आपको एथिकली किसी भी एक साइड पे झुकना नहीं होता, आप बाइस नहीं होते। बाइस का मतलब पता है, ये इक्कीस के बाद वाला बाइस नहीं है, ये होता है आप वो कहते हैं ना यार पंजाबी ਦੀ एक कहावत है कि ਅੰਡਾ ਅੰਨ੍ਹਾ ਵੰਡੇ ਮੱਠੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਦਵੇ, कि एक बंदे की आंखें नहीं है लेकिन वो मिठाई बांट रहा है, मठियां मैं मिठाई में ट्रांसलेट करूंगा, वो अपने रिश्तेदारों को नवाज रहा है, जिसको हम अकरबा परवरी बोलते हैं, जो पाकिस्तान में तो आम है, इंडिया में भी आम है। सो यूजुअली क्या है, आपने बाइस नहीं होना कि आपको पेंट का लेबल पसंद आ गया, आप कहते हैं कि सारे के सारे पेंट ही हैं। वो एक बंदे ने ना गोश्त लगा लिया और गोश्त खाने का काफी शौकीन था, तो उसने पहला किलो का वो पीस तोड़ा और काटा और उसे बेचने लगा, तो वो पुठ का गोश्त था, वो कहता नहीं यार ये तो मेरा फेवरेट है, साइड पे रख लिया। दूसरा काटा वो चांप का था, कहता इसके तो बड़े अच्छे बारबेक्यू बनेगा। तीसरा काटा तो वो बिल्कुल ही वो, वो जो किसको वो होता है ना, क्या उसे बोलते हैं यार, टांग के ऊपर वाली जो हड्डी होती है, उसका गोश्त था, वो भी नहीं बेचा बकरे का। तो एट द एंड कहता जाओ मैं नहीं बेचता कुछ भी। सो, ऐसा नहीं होना चाहिए, you should not be biased. Biased का मतलब ये होता है कि आप किसी एक चीज की तरफ यक तरफा फेवरिज्म दिखाएं, ठीक है, तो आपने बाइस्ड नहीं होना। तो ये प्रैक्टिसेस हैं कुछ AI गूगल रिस्पॉन्सिबिलिटीज पे अगर आप जाएंगे तो इस आर्टिकल का नाम है रिस्पॉन्सिबल AI प्रैक्टिसेस। अगर आप इसको पढ़ लें दैट्स ग्रेट, अदरवाइज इस पे हम लेक्चर भी रख सकते हैं। This is one of the biggest things जो आपको आज के दौर में सीखनी है कि AI कौन सी चीज में आप क्या किस तरीके से इसको ऐड कर सकते हैं। अच्छा जी, न्यूरल नेटवर्क डिजाइन करने के लिए आपको ये इस तरीके से कोड लिखना पड़ता है, ठीक है। एक आपकी इनपुट लेयर होती है, एक आपकी मिडल लेयर होती है और एक आपकी आउटपुट लेयर होती है। मैंने लेयर्स की बात की थी, ठीक है। तो लेयर बाय लेयर आप चीजों को लेके जाते हैं और लेयर बाय लेयर जब आप चीजों को देखते हैं तो उस तरीके से आपका प्रॉपर एक न्यूरल नेटवर्क जो है वो डिफाइन हो जाता है। अब होता कुछ इस तरीके से है, जब आपके पास एक इमेज पड़ी है वो आप एक लेयर में देते हैं और फिर आगे मूव करती है। I know this is not easy to understand, लेकिन आपको एक छोटी सी मैं मिसाल दे देता हूं। आपने ये इक्वेशन तो देखी होगी, beta naught plus beta one x जो मैंने आपको दिखाई थी, या ए एक्स प्लस बी आप कर लें या माइनस बी, जो भी आपके पास आता है। तो ये एक लीनियर रिग्रेशन की एग्जांपल है जो हमने स्टार्ट में की थी। सेम वही लीनियर रिग्रेशन का आप अगर कोड देखें जिसमें वेट्स और बाइसेस होते हैं, you can add that into a neural network. और अगर न्यूरल नेटवर्क के बारे में बात करें, now we are going to see अब सुपरवाइज्ड Deep Learning क्या होती है। मशीन लर्निंग हमने देखी, अब Deep Learning के ऊपर बात करेंगे। Computer vision का आपको मैंने थोड़ा सा आइडिया दिया, इसके ऊपर प्रॉपर हमने और भी गुफ्तगू करनी है, but for now this is enough. और इसके साथ साथ अभी मैं आपको एक छोटी सी असाइनमेंट देता हूँ, आप ये देखिएगा, अभी सर्च कीजिएगा गूगल पे सभी जो भी सुन रहे हैं कि न्यूरल नेटवर्क क्या होता है।
और इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है। आपने नाम सुना होगा लेकिन कभी शायद आपने इस पे काम ना किया हो। Now is the time to search for this. What is a neural network and how to define the structure of a neural network. मैं यहाँ पे, अ, स्क्रीन को स्टॉप करके।